आज के इस वीडियो में आपको एक न्यू जॉब और वैकेंसी की अपडेट देने वाला हूँ, जो कि आ रही है HGIEL JE SE Recruitment 2021 की तरफ से। इसमें डिप्लोमा और बीटेक वाले अप्लाई कर सकते हैं। Junior engineer, senior engineer, supervisor, technician और भी सारे पोस्ट के लिए इसमें वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें कि आपका कोई भी एग्जाम्स नहीं होने वाला, कोई भी एप्लीकेशन फी रिक्वायर्ड नहीं है। ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। वॉक इन इंटरव्यू के आधार पर आपका इसमें सिलेक्शन होने वाला है। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो के अंत तक जरूर देखिए। लाइक नहीं किया तो जरूर से लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट करें, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट जरूर से करके रखिए, जिससे कि आने वाली जो भी सारी वैकेंसीज आएगी diploma, BTech, MTech, ITI से रिलेटेड इस चैनल पर आपको मिलती रहेगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जरूर से ज्वाइन होकर करिए, वहाँ पर सभी लिंक पीडीएफ आपको मिल जाएगी। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं ये इसका नोटिफिकेशन है। वॉक इन इंटरव्यू इसमें निकाला गया है। Hg infra Engg limited की तरफ से ये वैकेंसी अनाउंस की गई है, जिसमें कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं we are we required following personnels for road construction projects के लिए इसमें रिक्वायर्ड है, जिसमें कि आप लोग को पोस्ट जो है आप लोग को यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा, जिनमें कि आपका पहला नंबर में है हाईवे स्ट्रक्चर के लिए। इसमें जो रोल है आपका सुपरवाइजर, फोरमैन, जूनियर इंजीनियर और सीनियर इंजीनियर के लिए। इसमें आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं ग्रेजुएट या आईटीआई, उसके बाद बीटेक या डिप्लोमा अगर आप लोग सिविल इंजीनियरिंग से किए हैं तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम एक्सपीरियंस जो इसमें रिक्वायर्ड है, जो आईटीआई और ग्रेजुएट के लिए फर्स्ट नंबर में थ्री ईयर का और सेकंड नंबर में आपका टू ईयर का इसमें रिक्वायर्ड है। दूसरे नंबर पोस्ट पे आता है क्यूए और क्यूसी के लिए। इसमें टेक्निकल टेक्नीशियन और senior technician, engineer, senior engineer के लिए पोस्ट है, जिनमें कि ग्रेजुएट, आईटीआई और बीटेक डिप्लोमा सिविल से है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। थ्री और टू ईयर का एक्सपीरियंस इसमें रिक्वायर्ड है। उसके बाद का पोस्ट में आपका ग्रेजुएट, डिप्लोमा और आईटीआई है, जिनमें कि दो ईयर का मिनिमम आपका एक्सपीरियंस है। और इसमें जो जॉब रोल आपका होने वाला है surveyor auto level, surveyor total station या ड्राफ्ट्समैन में आपका होने वाला है। उसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जूनियर इंजीनियर के लिए आपको बीटेक और इंजीनियर के लिए डिप्लोमा और सीनियर इंजीनियर, इसमें जो आपका पोस्ट है टू ईयर का मिनिमम एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। बीटेक डिप्लोमा सिविल से किए हैं तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद के पोस्ट में आपका ग्रेजुएट या आईटीआई, बीटेक डिप्लोमा अगर आप लोग मैकेनिकल से किए हैं, टू ईयर का एक्सपीरियंस है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद कंप्यूटर डिप्लोमा और ग्रेजुएट अगर आप लोग किए हैं तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, टू ईयर का इसमें मिनिमम एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। उसके बाद बीटेक डिप्लोमा ट्वेल्थ पास और बीएससी नर्सिंग के लिए इसमें रखा गया, जिसमें कि एक्सपीरियंस मिनिमम इस तरह से दिया गया। तो आप लोग अगर ये सारे क्वालिफिकेशन फुलफिल करते हैं, एलिजिबल होते हैं, तो आप लोग ज़रूर से इसमें वॉक इन इंटरव्यू के लिए जा सकते हैं, जिसका कि लोकेशन आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं न्यू दिल्ली का रखा गया है। और डेट जो है बीस इक्कीस दो हज़ार ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को आप लोग जा सकते हैं इस पैलेस पर, बीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस और इक्कीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस, ये दो दिन में आप लोग यहाँ पर जा सकते हैं। How to reach यहाँ पर दिया गया opposite to Netaji Subhash Place metro station के आप लोग अपोजिट में आप लोग जा सकते हैं। ये एड्रेस पर आप लोग बीस इक्कीस को इंटरव्यू के लिए, वॉक इन इंटरव्यू के लिए आप लोग जा सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं पर्क्स एंड बेनिफिट में और सब चीज़ यहाँ पर लिखा गया है। और ये जो टाइप ऑफ एम्प्लॉयमेंट है फुल टाइम या परमानेंट यहाँ पर लिखा गया है। तो आप लोग जो भी कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल होते हैं, इंटरेस्टेड होते हैं, आप लोग ज़रूर से जा सकते हैं। तो मेरा काम है बताना, मैं सभी वैकेंसी को बताता हूँ। आप लोग अगर इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं तो ज़रूर से जा सकते हैं। तो जो भी मैंने इन्फॉर्मेशन था वो मैंने आप लोग को बता दिया। अगर ये डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होकर करिए, मैं वहाँ पर ये डाल दूँगा। और आपके मन में अगर कोई कन्फ्यूजन डॉट क्वेरी रह गया हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़रूर से एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर से कर दीजिए। और अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डॉट क्वेरी हो तो ज़रूर से पूछ सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और थैंक यू.